तो दोस्तों फैनली एक और नहीं वीडियो साथ आचकें आप में से बहुत से लोग यूटूब पर कमेंट करके या डालिकली फोन करके पूछते हैं कि मैंने अपने घर में वाइफय कनेक्शन लगा रखा है लेकिन उसका दिक्कत यह है कि उसको नीचे लगा रखा है और मु वाइफय रिपीटर बहुत ज्यादा महेंगा आता है ऐस केंपर दो वाइफय राउटर तो इसलिए आज के स्वीडियो में मैं आपको बताने वालों कि कैसे आपनों दो वाइफय राउटर को एक दूसर से कनेक्शन कर सकते हो और अपने घर में वाइफय का रेंज बढ़ा सकते हो तो बहुत ही सिंपल में थाड़ है दो वाइफय राउटर कनेक करने का जो कि आपको इस वीडियो को देखने बाद पता लग जाए कि वह आपको करना है कि पूरा वीडियो एटू जेट देखना है और स्टेप आपको फोलो करना है जो भी मैं आपको इस्ट्रक्शन संदू तो सुरू करता है वीडियो को तो दोस्तों यहां पर मेरे पास दूर आउटर आचुए और ये मेरे नीचे वाले फ्लोर पर लगाना है और इसे एजर रिपीटर यूज करना है तो यहां से आपको स्टेप बाइस्टेप फोलो करना है कोई भी स्टेप मिस्ट निकर करना है ठीक है और इसको मैं एक्जांपल के लिए यह वायर लेकर आएं बड़ा सा क्योंकि मेरे पास कोई छोटी वायर नहीं थी इसलिए बुरा मत मानना इसी वायर से मैं आपको करके दिखाऊंगा यह मैंने गोल इसलिए कर रहा है ताकि आपको भरोसा हो कि दूसरी कोई एक पिंटार अलग से नहीं आरे से तो जिस राउटर को एज़रीपेटर इंश करना है यह दूसरी वाले फ्लोर पर आपको कनेक्ट करना है उसको रीशेट करना है सहसे पहले फिर चले trillion होता है इसको कह तो आता है टो यह सैकिंद के लिए करने मैं है इस traffic बाद ऊ- Kayla नोना पर सब्सक्राइब हो कि इस पूट में और इस पोर्ड को छोड़ कर एक दो में से किसी पूट में JUST को लगा सकते हो और निचे वाले आपको इस पूर्ड में यह केबल इंसर्ट कर देना है ऐसे करके और ध्यान रहे पहले और दूसरे नंबर में इंसर्ट करना है या आप के वाले में ज्यादा पूर्ट हो तो उसमें भी आप इंसर्ट कर सकते हो लेकिन जहां पर नंबर लिखा वही पर यहां पर आई पी टीवी लिखा है यहां प देख सकते आप और यहां पर हमें W.A.N. वाले पोर्ट में कनेक कर देते हैं तो यहां पर आप लोग देख सकते हो यह वाइफाय राउटर इस वाइफाय राउटर से वाइफाय से प्रेड्ट हो चुका है लेकिन अभी इसमें इंटरनेट नहीं चलेगा जो कि आपको दिखाता हो यहांसे अपने से कनेक करके यहां अगर मैं कनेक करूँ तो यहां से मैंने कनेक कर दिया तो अब मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर आप लोग देख सकते हो यहां पर अभी इंटरेट नहीं चलेगा हुआ हुच है लिषया नहीं चल कर अपूप के आई-पीड इंटर समय जो की रहा हर आउटर के चलिग उसलिणल ट्वृट निक्त घंड कर दितंट ट्रीन पॉंट वण और इंटर करने का ने ई पर में आप और यहां पार आज़के यहां पांगयुन सब्सक्राइब्स जैसे अन गरें जैने यहां पर आपको इसका पास्वट्ट करना है जब यह आप राउटर को रिशेट मारोगे तो MIR राउटर क्या है उसका पासवर्ट भी रिशेट कर देता है जिससे आपको हर बार यह अपना पासवर्ट set up करनें के खायेगा तो यहां passport set up कर देते हैं 123456789 कर दिया हमने और next कर दिया और दोनों का पास्वड से मिली रखते एड्मिन जहीं पास्वड और चिन पयों कर देते हैं करने के बाद एक यह वे नरे स्टेप है जो आपको आपको राउटर के एड्विन पेर पर जाना है यहां पर आगए हम लोग इसके बाद आपको सेटिंग में जाना है सेटिंग नाने के बाद आपको नेट्वर्क सेटिंग में जाना है हर वाइफे राउटर के नेट्वर्क सेटिंग में ही आपको यह ओप्शन मिलेगा ठीक है तो आपको सेलेक करना है डि यहांपर इसके बाद यहां पर कांफिगर डिशा से करना है अब मैं यहां पर कुछ ओपन करके त्टेश्य घूते आप arbit करने के बाद एक सक्षेश्य टॉट कोई दिकत भी और अब मैं आपको इंटरनेट स्पीड दिखाते हूं इसे कितनी है यहां पर देख सब्सक्राइब बहुत ही बड़ी आई स्पीड आ रहा है यहां पर डाउन्लोडिंग 94.6 MPS आ रहा है अप्लोडिंग भी 93.7 MPS की अप्लोडिंग आ रही है तो यही तरीका है जिसे आप लोग दो राउटर के एक दूसरे से कनेक्ट कर सकते हो और अपना दो वाइफाय का रेंज है उसे बढ़ा सकते हो तो अब मैं आपको दिखाता कि मैंने कैसे अपने घर में कनेक्शन कर रखा है तो यहां पर में वाइफाय राउटर है जिसमें इंटरनेट कनेक्शन आ रहा है बाहर से और इस वाइफाय राउटर को मैंने ऊपर वाले वाइफाय राउटर से करका है जो कि आप लोग वहाँ देख सकते हैं एक वाइफा फिर भी अगे आखोव मेन ना कनेट कर शजाश को तो आप नीचे comment मेरें ने मग support भी आपको दिवाब लें! तो मुझे उमिद है कि आपको वीडियो पसंद आला और वीडियो को लाइक के देệे अगर आपको चेनल पर श्वाल को अगर वीडियो आगे देख आते हूँ झाल झाल